box 1 contains 5 red balls and 2 blue balls box 2 contains 2 red balls 6 blue balls a fair coin is tossed if it turns by head a ball is drawn from box 1 else a ball is drawn from box 2 find the probability of each of the following a red ball is drawn ball drawn is from box 1 if it is blue okay तो अब सबसे पहले अगर हम देखेंगे तो क्या हो सकता है हमारे पास में हमारे पास में हैं box 1 ओके और यहां पर हैं हमारे पास में box 2 ओके अब box 1 में क्या है हमारे पास में box 1 में हैं हमारे पास में 5 red and 2 blue balls Similarly box 2 में क्या है हमारे पास में 2 red and 6 blue balls तो अब हमें क्या given है A fair coin is touched अब एक coin है हमारे पास में उस coin में क्या है Fair coin means एक side head है उसकी और एक side tails है अब हमें given है अगर fair coin is touched If it turns head तो हम क्या करते है Box 1 से ball draw करते है और अगर head नहीं आया तो क्या कर रहा तो tails है का obvious की बाद है तो हम box 2 से ball draw करेंगे अब find the probability of each of the following A red ball is drawn तो अब red ball कैसे draw हो सकते है See, red ball draw होने की probability देखते है सबसे पहले probability of drawing red ball तो सबसे पहले तो देखो coin toss किया तो coin toss किया तो हमने क्या करते सकता है हो सकता है head आए या हो सकता है tails आए तो maybe सबसे पहले में देखता हूँ head आएगा तो probability head आने की अब let's say अगर head आ गया है ना तो head आने के बाद हम box 1 से ball draw करेंगे और box 1 से ball draw करेंगे तो means उसमें का ज़गा हमें red ball draw करने है कि say box 1 से ओके या फिर अब red ball और का से draw कर सकते हैं box 2 से कर सकते हैं तो उसके लिए हमें कैच चाहिए होगा tails चाहिए होगा और tails आने की probability pt हो जाएगी अगर tails आ गया तो उसके बाद क्या होगा हमारे पास में क्या होगा यह यहाँ की probability होजगी कि हमने red ball draw करी और किस से करी? box 2 से करी तो यहाँ से करी प्रोबिलिटी और हम देखेंगे तो टेल साने की प्रोबिलिटी 1 by 2 रेड़ बाल ट्रोबिलिटी 2 by 8 अब सिंप्लिफाइ करते हैं इसे तो यहाँ पर हमारे पास में लिखा हुआ है 5 by 14 5 by 14 plus 1 by 8 तो अब यहाँ पर हम देखेंगे तो हमारे पास value क्या आजाएगी सिंप्लिफाइ करते हैं तो सिंप्लिफाइ करेंगे तो आएगा 40 plus 14 64 64 upon 14 into 8 किता हो जाएगा 14 into 8 हो जाएगा हमारे पास में 112 value हो जाएगी क्या 32 upon what? 56 तो आजाएगी value 16 upon 28 और और सिंप्लिफाइ करेंगे तो जाएगी 8 by 14 या फिर 4 से डिवाइड करेंगे तो जाएगा 4 by 7 के equal तो यहाँ हमारी probability आगई किसके equal आगई? 4 by 7 के equal तो probability of drawing red ball is 4 by 7 अब दूसरा part क्या है? ball drawn is from box 1 if it is blue तो अब देखेंगे हम पहली बात तो हम blue ball कैसे कैसे draw कर सकते हैं same scenario होगा हम total blue ball कैसे draw कर सकते हैं यहाँ पर क्या होगा? बस case में इतना सा change रएगा C यहाँ पर हम देखेंगे probability of total blue ball हो जाएगी सबसे पहले probability की head आए उसके बात मैं box 1 से क्या करूँआ blue ball draw करूँआ तो blue ball from box 1 फिर क्या होगा? हो सकता है tails आए मेरे पास में तो उस case में क्या करूँआ अब मैं blue ball draw करूँआ box 2 से अब देखें head आने की probability कर जाएगी head आने की probability होगी 1 by 2 उसके बात blue ball box 1 से draw करने की probability कर जाएगी वो जाएगा 2 by 7 यहाँ आजाएगी हमारे पास में 2 by 7 यह कहता box 1 से हमारे पास में blue ball आने की probability फिर plus अब second box पर tails आने की probability 1 by 2 उसके बात में फिर probability of box B2 से blue ball की वो क्या जाएगी 6 by 8 which is 3 by 4 3 by 4 अब इसे add कर लेंगे value कर जाएगी हमारे पास में यह लिखा हुआ है 2 by 14 या फिर मैं राइट बोल सेखता हूँ 1 by 7 1 by 7 plus यह कह लिखा हुआ है 3 by 8 value कही हमारे पास में 8 plus 3 यह किता होगे हमारे पास में 8 plus 3 is sorry यह गाए LCL ले लोगा probability कि क्या बतानी है हमें conditional probability कि हमें given है कि ball blue है वो box B1 से हो तो अब ball blue होने की probability क्या है हमारे पास में 29 by 56 और B1 से आई थी ball क्या बता है उसकी probability क्या थी 41 by 2 into 2 by 7 तो इसे simplify करेंगे तो दिखें क्या आगया यह 2 into 7 14 है 14 upon 56 is 4 8 upon 29 तो अगीन अगर हमारे पास में ball क्या है blue आ रही है हमें पता है तो B1 से आने कि probability गजा है कि 8 by 29 conditional probability so this is the answer for this question